Congress के नए अध्यक्ष mallikarjun kharge ने आज कार्यभार संभाल लिया है। सोनिया गांधी, राहुल गांधी समेत कई दिग्गज नेताओं की मौजूदगी में खड़गे ने देश की सबसे पुरानी पार्टी की बागडोर आज संभाल ली है। इस दौरान कांग्रेस मुख्यालय पर एक आयोजन हुआ, इसमें पार्टी के कई राष्ट्रीय स्तर के नेता शामिल हुए। लोग सुनना चाहते थे कि बतौर कांग्रेस अध्यक्ष अपने भाषण में खड़गे क्या कहेंगे। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ नीरज पंचोली। आप देखना शुरू कर चुके हैं Nazar today. सोनिया गांधी की ठीक बाद खड़गे ने इक्कीस मिनट छत्तीस सेकंड का भाषण दिया, जिसमें खुद की कहानी से लेकर पार्टी के इतिहास और भविष्य के एजेंडे के बारे में बोला। भारतीय जनता पार्टी और संघ पर निशाना भी साधा। अपने इक्कीस मिनट के भाषण में खड़गे ने दस बार सोनिया गांधी और राहुल गांधी का जिक्र किया, दोनों की जमकर तारीफ की। आइए जानते हैं अपने भाषण में mallikarjun kharge ने क्या क्या कहा। जैसे ही खड़गे ने भाषण देना स्टार्ट किया, उनका कहना था कि आज मेरे लिए बहुत ही भावुक क्षण है। आज एक कर्मचारी मजदूर का बेटा, एक सामान्य कांग्रेस का कार्यकर्ता भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया है। ये सम्मान देने के लिए आप सभी का आभार प्रकट करता हूं। जो यात्रा मैंने उन्नीस सौ उनसत्तर में ब्लॉक कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष के रूप में शुरू की थी, उसे आपने आज इस मुकाम तक पहुंचा दिया। दूसरा, कांग्रेस के पूर्व अध्यक्षों को किया याद। जिस महान राजनीतिक दल का नेतृत्व महात्मा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, सरदार पटेल, मौलाना आजाद, बाबू जगजीवन राम, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी ने किया हो, उस जिम्मेदारी को संभालना मेरे लिए सौभाग्य और गौरव की बात है। कांग्रेस के सभी अध्यक्षों को याद करते हुए मैं भरोसा दिलाता हूं कि अपनी मेहनत और अनुभव से जो कुछ संभव होगा मैं वो करूंगा। नंबर तीसरा, फिर सोनिया गांधी की कहानी। कांग्रेस के करोड़ों कार्यकर्ताओं की तरफ से मैं श्रीमती सोनिया गांधी जी के बहुमूल्य योगदान के प्रति हृदय से आदर, सम्मान और आभार प्रकट करना चाहूंगा। मुझे याद है कि जब बेंगलुरु के नेशनल हाई स्कूल में अपनी पहली जनसभा को सोनिया जी ने कहा था कि मैं कर्नाटक की राजनीति से शिक्षा ले रही हूं, तब से आपने रात दिन निस्वार्थ भावना से पार्टी को संभाला। सोनिया जी हमेशा सच्चाई की राह पर चलती रही। सिर्फ सत्ता के लिए राजनीति करने के इस दौर में वे त्याग और समर्पण से जो मिसाल आपने कायम की है, उसका दूसरा उदाहरण मिलना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। नंबर चार, जनता से उन्होंने क्या अपील की। हम सब जानते हैं कि जिस लोकतंत्र की स्थापना कांग्रेस ने की थी, उसे बदलने की कोशिश आज हो रही है। किसी ने सोचा होगा कि देश में एक ऐसी राजनीति का दौर आएगा जिसमें झूठ का बोलबाला होगा और सत्ता में बैठे हुए हुक्मरान लोकतंत्र को कमजोर करने में जुटे होंगे। लेकिन मैं ये भी जानता हूं कि झूठ, फरेब और नफरत का ये तंत्र हम तोड़ कर रहेंगे। बहुत से लोग कांग्रेस पार्टी के साथ औपचारिक तौर पर जुड़े हुए नहीं हैं, लेकिन वो देश को बचाना चाहते हैं। कांग्रेस अध्यक्ष के नाते मैं उनसे कहना चाहूंगा कि आइए हम सब मिलकर साथ चले। इन्हीं के साथ खड़गे ने आज कांग्रेस के अध्यक्ष पद का भार संभाल लिया है। अब यह देखना होगा कि खड़गे के नेतृत्व में क्या पार्टी मजबूत होगी या फिर दो हज़ार चौदह दो हज़ार उन्नीस की तरह जिस तरीके से राजनीतिक हाशिए पर कांग्रेस पार्टी पहुंची है, क्या खड़गे उस हाशिए से पार्टी को उठा पाएंगे या उससे भी नीचे ढकेलेंगे? ये देखने का विषय है, देखना आपको और हमारे। इसीलिए तमाम देखने के लिए देखते रहिए Nazar today.